अरे आओ आज की वाटर रेस जीतो और पाओ 10 करोड की चेयर वो भी बिलकुल फिरी में जल दियाओ अरे यार ये कौन पागल है जो की इस कुरसी को पूरे 10 करोड की बता रहा है ये तो 10 रुपे की भी नहीं है अरे तो चलो भी चल कर इससे ही बात करते हैं अरे ये आदमी क्या भकवास कर रहा है भला कोई कुरसी भी 10 करोड रुपे की हो सकती है क्या चलो इसके पास चलता हूँ अरे बड़े बाई जरा सामने देखो रोपीरो और सुपरीरो वहां पर बागते हुए जा रहे है तेरी बिल्कुल सही बोला मुझे कुछ कड़बर लग रही है चलो हम भी वहां पर चलें अरे आ चलो अज़ो तेरी लुग जो मुझसे पहले कहा जा रहे हूँ अरे क्या ये कोई जादुई कुरसी है जो इसकी कीमत 10 करोड है अरे मुझे तो लगता है इसकी एक कुरसी हवा में उड़ती होगी अरे नहीं तुम दोनों बिल्कुल गलत सोच रहे हो तुम अगर इस कुरसी के अंदर बैठोगे तो ये अपने चारो तरफ एक बोल बना लेगी अरे वायार तब तो कोई मेरा बाल भी बाका नहीं कर पाएगा अरे वो सब तो ठीक है लेकिन पहले ये तो बताओ कि इसे जीतने के लिए क्या करना पड़ेगा अरे तुम दोनों को कसीनो के पीछे वाले समुंदर के अंदर अपनी अपनी रोड स्टार कार से रेस करनी पड़ेगी तेरी बिल्कुल सही बोला मैं अभी जाके पोपकॉन लाता हूँ और ये देखो यार मैं तो अपनी रोड स्टार कार लेकर आ गया अभी रेस स्टार्ट करो अरे हाँ मैं भी अपनी रोड स्टार कार लेकर आ गया जल्दी से रेस स्टार्ट करो अरे वा बहुत अच्छे अभी जल्दी से अपनी गाड़ियों को पानी के अंदर कुदा और रेस स्टार्ट करो अरे वा भाई अभी देखो रोप हीरो और सुपर हीरो के बीच में वाटर रोड स्टार की रेस स्टार्ट हो चुकी है और अभी दोनों ही अपनी कार्स को काफी तेजी स्पीड में चला रहे हैं अरे भाग मेरी धन्नों और तेज भाग तुझे आज इस रोप हीरो के बच्चे को हराना पड़ेगा अरे सुपर हीरो मेरी धन्नों भी तुमारी धन्नों से कम नहीं देखना तुमारी धन्नों आज मेरी धन्नों से हार के रहेगी अरे वाय यार इन दोनों के बीच में तो काफी टकर का मुकाबला है तो आप सभी लोग जल्दी कमेंट करके बताओ कि आप लोग किसकी टीम को सिलेक्ट कर रहे हो अरे गाईज आप सभी लोग हमेशा रोफ हीरो की टीम को स्लेक्ट करते हो लेकिन अब की बार मेरी टीम को स्लेक्ट कर लो प्लीज अरे गाईज आपको तो पता है ना मैं यानि की रोफ हीरो बहुत अच्छी ड्राइविंग करता हूँ देखना आज भी मैं ही जितूंगा अरे तो गाईज आप लोग टीम का नाम कमेंट करो लेकिन ये देखो सामने तो हमको लाइट हाउस दिखाई दे रहा है और ये देखो अभी तो रोफ हीरो और सुपर हीरो लाइट हाउस के शिप याड के पास में पहुँच गए हैं और अभी इन दोनों को अपने अपनी रोड स्टार कार को इस शिप याड से घुमा कर वापस उसी जगे पढ़ ले जाना पड़ेगा जहां से इन दोनों ने रेस को इस टार्ट किया था अरे ये देखो भी तो शिप याड के पास में पहुँच गया जल्दी से गाड़ी घुमा लेता हूँ अरे मुझे लगता है मुझे अपनी गाड़ी की स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा वरना ये सूपर हीरो का बच्चा मुझसे आगे निकल जाएगा अरे वाय यार ये दोनों कॉमपटिटर्स तो काफी टककर के लग रहे हैं इनके अंदर तो काफी टककर की रेस होगी अरे हाँ रेस तो टककर की होगी लेकिन इस टककर की रेस के अंदर जीतेगा सिर्फ सूपर हीरो अरे यार अगर ऐसा ही चलता रहा तो ये सूपर हीरो का बच्चा तो जीत जाएगा मुझे एक शॉटकट मारना पड़ेगा अरे ही काम करता हूँ मैं समुंदर के 20 से जाता हूँ और सूपर हीरो को साइड से आने देता हूँ अरे वायार मेरी कार तो अभी काफी आगे चल रही है आस तो एरो फिरो का बच्चा मुझे से हार के रहेगा अरे वायार देखो सामने तो एंडिंग पॉइंट आ गया और अभी मैं विल्कुल सही शॉटकट मार रहा हूँ और इस तरीके से मैं सूपर हीरो से पहले वहाँ पर पहुँच जाओंगा अरे तो गाइस ये देखो सामने तो अभी एंडिंग पॉइंट साफ साफ दिखाई दे रहा है तो अभी देखते हैं कि कौन जीतने वाला है आज की रेस तो आप मेसेजिस जिसने भी सूपर हीरो को सिलेक्ट किया है वो वीडियो को लाइक कर दो और जिसने रोप हीरो को सिलेक्ट किया है वो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो अरे वा देखो मैं तो जीत गया अरे दिखो यार सुपर हीरो तो नाराज हो गया मैं एक काम करता हू ये चेर इसको दे-देता हू अरे सुपर हीरो इस चेर को तुम रखो मुझे यह नहीं चाहिए अरे ये क्या ये रोप हीरो अपना प्राइज छोड़के यहाँ से क्यों भाग गया अरे यार वास्तों मेरो फिरो काफी अच्छा है उसने अपना प्राइस मुझे दे दिया अरे गाइस मैं इसको चला कर ट्राइ करता हूँ तब तक आप आज की वीडियो को लाइक और चेनल को सब्सक्राइब कर दो तो हम मिलेंगे अगली वीडियो के साथ